Hi everyone, welcome to my channel Samita's corner. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होने वाली है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो का टॉपिक है बेनिफिट्स ऑफ अपराजिता फ्लावर। यह फूल कई सारे गुणों से भरपूर है और हमें कई सारे पोषक तत्व इससे मिलते हैं। अपराजिता के फ़ायदे, अपराजिता भले ही एक फूल हो लेकिन इसके कई सारे फ़ायदे हैं। यह फूल और यह पूरा पौधा ही गुणों से भरा हुआ है। बालों के लिए अपराजिता का फूल बहुत ही फ़ायदेमंद है। आजकल बाल झड़ने की समस्या बहुत ही कॉमन होती है। अपराजिता में बायोफ्लेवोनॉइड्स भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो बालों को झड़ने से रोकता है और साथ में सफ़ेद बाल की समस्या से भी आपको दूर रखता है। त्वचा के लिए अपराजिता के फ़ायदे। अपराजिता के फूल के बहुत सारे फ़ायदे हैं त्वचा के लिए। अपराजिता जो है वो त्वचा की झुर्रियों को कम करती है और त्वचा को बढ़ती उम्र के छाप से दूर रखता है। आँखों के लिए अपराजिता के फ़ायदे। अपराजिता का फूल आँखों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर आँखों में जलन, खुजली यह सब समस्या हो रही है तो सफ़ेद अपराजिता का फूल के पानी का रस जो है आप आँखों में लगाएं, जिससे आपको बहुत आराम मिलेगा। अस्थमा के लिए अपराजिता के फ़ायदे। जिन व्यक्तियों में अस्थमा की समस्या है उन व्यक्तियों के लिए अपराजिता का फूल बहुत ही फ़ायदेमंद है। जब आपको अस्थमा का समस्या हो तब अपराजिता का सेवन करने से आपको फ़ायदा मिलता है।
गले की समस्याओं के लिए अपराजिता के फ़ायदे। अपराजिता को पानी में गर्म करके रोज़ सुबह उसके गरारे करने से गले की समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है। यह आपकी आवाज़ को ठीक करता है। साथ ही में आपके गले में टॉन्सिल है या टॉन्सिल से दर्द हो रहा है तो यह इसको भी दूर करने में मदद करता है। हृदय के लिए अपराजिता के फ़ायदे। हृदय को स्वस्थ रखने के लिए अपराजिता बहुत ही फ़ायदेमंद है। अपराजिता में ऐसे गुण हैं जो आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने में बहुत मदद करते हैं। ये रक्त संचालन में भी सुधार लाता है, जिससे हृदय की समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है। कान दर्द में अपराजिता के फ़ायदे। अपराजिता के फूल के फ़ायदे काफ़ी सारे हैं। वो कान दर्द में भी ये बहुत फ़ायदा करता है। जब भी किसी को कान में दर्द हो तो उसके पत्ते को पीसकर कानों के चारों तरफ लगाने से कान दर्द जो है वो आराम उससे मिलता है। तनाव कम करने में अपराजिता के फ़ायदे। आजकल डिप्रेशन आना बहुत ही मामूली बात है। घर या ऑफिस के काम की वजह से या अन्य कारणों से भी डिप्रेशन लोगों में आ जाता है। जो लोग तनाव में रहते हैं, अपराजिता तनाव या डिप्रेशन के को बढ़ने से रोकता है। अपराजिता में एंटी डिप्रेशन गुण मौजूद हैं, जिससे यह आपके तनाव को कम करता है। यह आपकी मस्तिष्क को शांत करता है। आप तनाव मुक्त होते हैं। जोड़ों के दर्द में अपराजिता के फूल के फ़ायदे। अपराजिता जोड़ों के दर्द को कम करने में और जोड़ों की सूजन को कम करने में बहुत मदद करता है। इसका फूल जो है, इसका पत्तियों का लेप लगा के आप जोड़ों पर लगाते हैं तो इससे आपकी सूजन में फ़ायदा मिलता है। थायराइड में अपराजिता के फ़ायदे। आजकल थायराइड एक कॉमन समस्या हो गई है। आजकल लगभग ज़्यादातर लोगों में यह देखने को मिलता है। अपराजिता में ऐसे गुण मौजूद हैं जो थायराइड को बैलेंस करने में बहुत मदद करते हैं। महिलाओं के लिए अपराजिता के फ़ायदे। महिलाओं में मासिक धर्म के समय होने वाली समस्या और अनियमित मासिक धर्म की समस्या को अपराजिता के सेवन से दूर किया जा सकता है। इसके सेवन से मासिक धर्म नियमित समय पर होने का लाभ होता है और मासिक धर्म के समय पेट के दर्द से भी छुटकारा पाने की संभावना है। घावों को ठीक करने में अपराजिता के फ़ायदे। अगर किसी को किसी कीड़े के काटने से या ऐसे ही कट जाने से घाव हो जाए तो उस घाव में अगर अपराजिता के पत्तों को पीसकर लगाया जाए, यानी उसका लेप लगाया जाए तो यह घाव जो है जल्दी ही भर जाते हैं। अपराजिता से जो है सिर दर्द दूर होता है। आवाज़ को ठीक करने के लिए इससे कुल्ला करें। बुखार आने पर जो है इससे बुखार कम होता है। अगर किसी कीड़े ने काट लिया हो तो उस जगह पे आप इसका लेप लगा सकते हैं। तो ये थे बहुत सारे फ़ायदे अपराजिता के फूल के। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक bye bye, take care, thanks for watching.